नमस्कार दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल डंके की चोट पे में आपका तह दिल से स्वागत है और आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे मलाई कुलफी के बारे में इस वीडियो को लास्ट तक देखें लेकिन इससे पहले मैं आपको बता दू अगर आपने अभी त केवल प्यास बुझाते हैं बलकि थंडा थंडा हैसास भी करते हैं सामगरी एक लीटर दूद पचास ग्राम शक्कर एक सो बीस ग्राम कंडेंस्ट मिल्क एक टी स्पून इलाइची पाउडर बनाने की विधी दूद को तीन चोथाई होने तव बाले फिर इसमें शक्कर डा पांच मिनट तकलगातार चलाते हुए पकाएं फिर कंडेंसर मिल्क और इलाइची पाउडर मिलाकर चलाते हुए पकाएं अब इस मिश्रन को कुलफी के सांचे में डालकर फ्रिज में कम से कम 10 गंटे के लिए रख दें फिर सांचे में से निकालकर इसके उपर रोजव वी सिर्फ स्ट्रोबेरी, क्रीम वर ड्राइफूरत्स से सजाकर सर्व करें। उम्मीद करते हैं आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अन्फॉर्मटिव लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ फेस्बुक और व यूट्यूब चैनल डंके की चोट पे सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब कर ले क्योंकि रोजाना हम आपके। लिए ऐसी ही महत्वपूर्ण जानकारी वाले वीडियो लेकर आते रहते हैं मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार द कुस्तों